इसमान से बरस रही आफ़त की करते हैं इस वक्त आधा हिंदुसान बार बारिश की चपेट में है और इसी को लेकर मौसम विभाग ने बिहार के लिए बारिश का अलट जारी कर दिया है जिसके मुताबिक अगले 48 घंटे बिहार के कई जिलों के लिए भारी साबित हो सकते हैं मौसम विभाग ने 5 जिलों में भारी बारिश का अलट जारी कर दिया है जबकि बिहार के आधा दरजन से ज्यादा जिले बार से प्रभावित है तो आदा हिंदुस्तान फीलाल बार और बारिश की चपेट की वज़ज या से तराही मां करई लेकर इन्द सब ने बिहार की बाग करे 48 घंटे के लिए भारी बारिश का अलट जवारी कर दिया गया है पांच दुलों में भारी बारिश का अलट जवारी की अगया है हलाकि बिहार के कई आलाके ऐसे हैं जो अभी बिदे के बेतिया की तस्वीर आपको देखा रहे हैं जहां लोग किस तरीके से मजबूर है यह तस्वीर आप देखिए बिहार के बेतिया की तस्वीर है हलाकि अलग-अलग जगहों की इसी तरह की तस्वीर सामने आ रही है आपको दिखाई देगा कि गाउं के गाउं यहाँ पर कैसे टापों में तब्दील हो चुके हैं पानी में समा चुके हैं और इस वक्त लोगों की परिशानी जादा बढ़ गई है सबसे बड़ी बात यह है कि मौसनम विभाग ने अभी अगले 48 घंटे के लिए भारी बारिश का अलट जारी किया है इसका सीधा मतलब यह है कि जो इस्तिती इस वक्त बिहार के अलग-अलग जगाहों पर दिख रही है वो आने वाले समय में अब से एक दो दिन और ज्यादा बढ़ सकती है कुद्रत का कहर लोगों को किस तरीके से डरा रहा है यह तस्वीर देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं अलग-अलग जगाई चाही यूपी से लेकर बिहारतिक की बात करें आप मध्यप्रदेश उसे लेकर असम तक की बात करें खेत, खलेहान, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, सब कुछ डूप चुके हैं और ऐसे में जादा दिक्कते लोगों को हो रहे हैं मौसमें बागी चेतावनी क्या कुछ है ये भी आपको बता रहे है 14 जुलाई तक पंजाब, हर्याना, दिल्ली में बारिश हो सकते है 14 पंदरा जुलाई को जो है 15 जुलाई को अस्प में घाले में बारिश हो सकते है 13 जुलाई को गुआ, माराश, करनाटक में भारी बारिश की चेताव मीज़ारी की गई है अब बिहार की अलग-अलग कुछ तस्वीरे जो सामने आई है वो आपके टीवी स्क्रीन पर आपको दिखाने जा रहे हैं आप देखेंगे बेतिया, सितामणी, सुपॉल, गुपाल, गंज, कटेहार, बगहा, बांका यह जगा अलग-अलग है लेकिन तस्वीर बिलकुल एक जैसी है जहां तक आपकी नज़र जाएगी, बहां तक आपको यह पूरे के पूरे इलाके कैसे पानी में यहां पर डूबे हुए दिखाई देंगे, आप देखिए लोग कितना परेशान है बेतिया की तस्वीर आप देखिए, यह जो सडक है जिस पर पानी आ चुका है यहां पर अपनी जान को जोखिम में डाल कर कैसे आगे भी बढ़ना पड़ रहा है क्योंकि लोगों को घरों से बाहर भी निकलना है, अपना काम भी करना है लेकिन यह मुसीबत भरा भी बहुत जादा हो सकता है, कई मकानों में भी पानी भर गया है और बेहार के बाद आपको यूपी की तस्वीर दिखाते हैं, यूपी के 16 जिले बाड़ और बारिश से बुरी तरह से प्रभावित पिछले 24 घंटे की बाद की जाए, तो उत्तर प्रदेश में आकाश ये बिजली गिरने और बार बारिश की वज़े से 50 से ज्यादा लोग अपनी जान गवा चुके हैं नेपाल में हो रही भारी बारिश का सर, यूपी में भी देखने को मिल रहा है, भारी बारिश की वज़े से ज्याद अतर न दिया उपान पर आ चुकी है उत्तर प्रदेश के कई जिले बार से बेहाल हो चुके है, राज़े में बेहने वाली कई न दिया, इस वक्त तुफान पर बताई जा रही है और इसी के तस्वीर भी आपके टीवी स्क्रीन पर नेके सिद निचले अलाके नहीं रिहाईशी अलाकों की भी बात करें तो वहाँ भी बार का पानी गुझ चुका है, सैकडो गाउंट टापू में पूरी तरीके से तबदील हो चुके है उत्तर प्रदेश में लगातार हो रही बारिश की वज़ा से कई जिले बार से अब घिर हुए दिखाई दे रहे हैं और इन सब के बीच में बार प्रभावित हर्दोई जिले से एक तस्वीर सामने आई है जिसमें बार के बीच से बारात निकलती हुई दिखाई दी और दूलहा भी जान जोखिम में डालकर शादी के लिए जाता हुआ दिखाई दिया है बताया गया कि पूरी बारात ने इसी तरह बार के पानी के बीच करीब दो किलो मीटर तक पैदल रास्ता ते किया है ग्यानूखी तस्वीर आपको हर दोई से दिखा रहा है जहां एक तरह बार और बारिश का कहर जा रही है तो आफ़त वाली बारिश के तस्वीर आपको दिखा रहे है और अलग-अलग देखे ग्राफिक सरी आपको ये भी समझा रहे है और अब आपको सीतापूर के तस्वीर दिखाता है जहां पर सैकड़ों भीगा खेत बाड के पानी में पूरी तरह से समा चुके है निचले इलाके में हर तरफ सिर्फ और सिर्फ पानी नजर आ रहा है फसलों को हुए नुकसान के बज़र से किसान भी बहुत परेशान है सीतापूर में ग्राउन जीरो पर पहुचे नियोज 18 इंडिया के समवादाता अमत सिंग के आपको रिपॉर्ट दिखाते हैं किसानों को काफी ज़्यादा नुकसान हुआ है मैं एक बार फिर से तस्वीरे आपको यहां पर नीचे की तरफ दिखाना चाहूंगा यहां पर देखे किस कदर यहां पर बहाओ है यानि जो खेत नीचे की तरफ है वहां अब पानी जा रहा है इससे काफी ज़्यादा नुकसान होगा हमारे साथ कई किसान यहां पर मौजूद है जो लगातार खेतों में ही काम कर रहे हैं सबसे पहले अपना नाम बताईएगा राजेस कुमारोस्थी राजेस जी यह बताईए कितने बिखा का खेत है आपका हमारे पांच एकड़ है मारे पास 25 बिखा जमीन है क्या-क्या इस बर बुवाई किये थे आप आप गंडा बुवाई ज्यदा करते हैं हम लोग गंडा बुवाई थे सब बोड़ गया खेत है एक एक एकड़धान था वो सब भोड़ गया है वो सब बूब चुका है नस्ट हो गया है मैंने 25 बिखा खेत में जो आप गंडा बुवाई कि यह थे उस सब नुकसान है सब नुकसान हो गया है कुछ नहीं उसके उपर तिन चार फिट पानी उपर चल रहा है तिन चार सब नुकसान हो गया है मेरे पीछे यह सब खेत है और यह सब किसान है इनी के खेत है यह काफी ज़्यादा परशान है रतन गंच इलाके में बाड़ की चपेट में आकर एक पक्का मकान भर भराकर गिर गया और पानी के तेज लहरों में समा गया आपको ये भी बता दे कि कुछी सेकेंड में इट पत्थरों से बना वो मकान ताश की पत्तों की तरड़े गया है। बार्ड की वज़ा से लोगों में दैशत है कि ना जाने कम किसका मकान पानी के तेज बाहव की भिट में चड़ जाए। ये तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर आप देखेंगे ये पक्का मकान बताया जा रहा है इट पत्थरों से बना हुआ मकान लेकिन पानी की जो रफ्तार है आप इस हिसाब से समझ सकते हैं कैसे नदिया इस वक तुफान पर आ चुकी हैं और इसी वज़ा से लगातार बारि जपकते ही देखें किस तरीके से ये पक्का मकान था जो पानी के तेज बाहव में बह गया उतर प्रदेश के श्रावस्ती बलरामपूर शाजहापूर लखीमपूर खीरी समेट कई जिले ऐसे हैं जो बार से बहुत ज़ादा बेहाल हो चुके हैं लोगों के घर, बार, दुकान, खेत, पानी में पूरी तरह से समा चुके हैं सैक्रो लोग बेगर हो गए हैं लखीमपूर खीरी में हर तरफ पानी ही पानी नज़र आ रहा है यहां तक कि बार के पानी ने रेल की पड़ी ओको भी डुबा दिया है जिससे रेल लाइन पूरी तरह से प्रभावित हो चुकी हैं पोलिस सद्धिकारी ट्रक्टर के सहरे इलाकों का निरिक्षण कर रहे हैं और बार क्रभावित इलाकों तक मदद पहुँचा रहे हैं पोशिश प्रशासन किये लेकिन दूसरी जरह आप देखें रेल सेवा पर भी इस तासर पढ़ रहा है क्योंकि यह जो पट्री आपको दिखाई दे रही है पूरी करा पानी में बह चुकी है तो ग्राउंड जीरो पर जुआकर नियूज एटीन इंडिया के समवादा अमिट सिंह ने हालात का जॉज़ा लिया वह आपको दिखाता है अब हम इस घर के अंदर दाखिल होंगे और दाखिल होने के बाद बात्चीत करेंगे क्योंकि केवल एक परिवार हमें यहां दिख रहा है जो इस घर के अंदर मौझूद है यह गाओं का सबसे उचा स्थान है तो आप देख सकते हैं कितना पानी है बाकी जगा पर जहां पर सड़क वगरा है दसदस फीट पानी है अब हम अंदर के तरफ दाखिल हो रहे हैं यह घर पूरी तरीके से डूब गया है सामने चप्पर है और पीछे चथ है सामने होते हैं देखें पूरी तरीके से यह घर दूबा हुआ है आप अराम से आएएगा से कैमरा को बचाते हुए अराम-अराम तो कोई निकालने के लिए नहीं आए आपको क्योंकि आपके गाओं में तो सब लोग निकल गए हैं नहीं निकाले को विनाया हुआ है जड़ा अंदर आई अंदर आईए खाना अगेरा सब बन रहा है उपर छटपे हां खाना अगेरा सब बन रहे हैं घर सब निकाल चुके हैं हां सब छटपे हैं तो च्छत का घर ये बना हुआ है च्छत का और यहाँ पर देखिए पूरी तरीके से जलमंगन हो चुका है बाड का पानी एंटर कर चुका है और मैं अब एक एक कमरे में एंटर करता हूँ यह सेड़ी घर है और यहाँ पर देखिए पूरी तरीके से पानी भरा हुआ है नियूज 18 इंडिया की समधाता बाड़ प्रभावित जिले सीतापूर पहुंचे और बहां के बाड़ प्रभावित लोगों से उनकी मुश्किले जानने की कोशिश वी इस वक्त हम मौझूद हैं सीतापूर जिले के भदपरपूर गाउं में और मैं यहां पर आपको तस्वीरे यहां पर दिखा रहा हूं कि किस तरीके से बाड़ का पानी गाउं में लगातार प्रवेश कर रहा है और लोगों का जिवन जो है पट्री से उतर चुका है पूरी तरीके से भूप चुकी हैं और लोग अपने ज़रूरत के समान इस दुकानों से बाहर निकाल चुके हैं ताकि नुकसान कम हो दूसरे तरफ यह घर है और घर के अंदर पानी एंटर कर चुका है यहाँ पर देखिए इस घर के अंदर भी हम जाने की कोशिस करते हैं यह खटिया है जो इस वक्त बाढ़ के पानी में क्या हुआ क्या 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 रही है कर दो सब सामान भी जिगवान है बिलकुल सब गद्यावे जाओना सब भी जी गई है कब आया पानी पानी परस का आय already तो यह घर के अंदर की देखायें जरा हम दूसरे तरफ की तस्वीरे दिखाएंगी जरा पीृशे की तरफ चाहिए हम दूसरे की कमरे की तस्वीर यहां पर दिखाते हैं तो आप अंदाजा लगाईए किस कदर इस गाओं के लोग जो है वो परशान है घरों में पानी एंटर कर चुका है और बाड का पानी लगातार बढ़ रहा है यूपी और बिहार के बाड अब आपको महाराश्य की तस्वीर दिखाते हैं मुंबई में सुमा से हो रही तेज बारिश की वज़़े से कई लाके पूरी तरह से जल्मग नो चुके हैं बारिश का असर मुंबई के दूसरे इलाकों में भी दिखाई देने लगा है। लोकल फ्रें में भीर जो है वो बहुत जादा बढ़ती जारे जिसकी वज़े से लोगों की परिशानिया बढ़ चुकी है। अब बाद उत्राखंट की करते हैं जो बार बारे से सबसे जादा प्रभावित है। आधी रात की ये तस्वीर आपके तीवी स्क्रीन पर है अब अब अंदाजा लगा लिजे कि जो लोग वहाँ पर रहते हैं उनकी सिती इस वक्त क्या होगी इस तस्वीर को देखने के बाद क्योंकि लोगों में देह्शत का माहौल भी है। तब कौन किसकी चपेट में आजाए कोई नहीं जानता। आप देखेंगे इस तस्वीर में भी लगातार आस्मान से भी आफ़त बरस रही है, बारिश हो रही है और दूसरी तरह भी इस फ्लैश फ्लेट की वज़े से संसनी मच गई है। हलदुआने के बाद आपको जोशी मट की तस्वीरे दिखाते हैं, उत्राकन के जोशी मट में पहाड से भारी भरकम चट्टान गिरने का सिलसिला अब भी जौरी है। बदरिनाथ हाईवे को खोलने में जुटे प्रशासन के कुछ लोगों पर अचानक से ही उपर से पत्थर गिरने लगे। तीन दिन पहले पहाड का एक बड़ा हिस्सा तूट कर बदरिनाथ हाईवे पर गिरा था, जिसके बाद से रास्ते को कोलने के लिए मलबा हटाने का काम शुरू किया गया था। लेकिन गनीमत ये रही कि किसी को चोट नहीं आई है, कुछ लोग जान जोखिम में डालकर पैदल ही खतरनाक रास्तों से गुजर जरूर हैं। हाला कि वहाँ पर तैनाथ SDRF के जवान लोगों की मदद और उन्हें पैदल रास्ता पार करने से लगाता रोखने की कोशिश कर रही हैं। तो आपको बता दे कि बदरिनाथ हाईवे पिछले 72 घंटे से बंद है और अभी भी लगातार मलबा हटाने का काम चल रहा है। काम शुरूर किया गया लेकिन घनीमत रही कि किसी को चोट नहीं लगी। जोशिमट के पास पहाड से लगातार पत्थर गिरने की वज़ा से पहले भी मलबा हटाने के काम में बाधा उत्पन हो रही है। पैदल रास्ता पार करने से लगातार रोग रही है। आपको ये भी बता दे बस पानी में आधे से ज्यादा डूबी हुई दिखाई दी है बस पानी के बीचो बीच ओ बीच जब खराब हुई तो इसमें स्कूल के बच्चे भी सवाट थे। और मध्या प्रदेश के हर्दा में जमकर बारिश हुई है जिसकी वज़त से वहां की गंजाल नदी में उफाना आगया और नदी पर फुलना होने की वज़त से वहां के लोग जान जोखिम में डाल कर नदी को पार करने को मजबूर है। अलग अलग दो तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं मध्या प्रदेश के कटनी के आप तस्वीर देखेंगे और दूसरी तरफ हर्दा की तस्वीरे एक स्कूल बच बीचों बीच यहाँ पर फस गई इसमें स्कूल में जो पढ़ने वाले को यहाँ से निकाल लिया गया और बच्चों को भी सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया मध्या प्रदेश के बाद राजिस्तान की बात करते हैं जैपूर के साथ-साथ का इलाकों में तेज बारिश हुए जिसके बाद जगा जगा पानी भर गया और जल भराओ की वज़े से लोगों को खासी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है पानी भरने की वज़े से सडकों पर गाड़ियां रेंगती हुई दिखाई दी है देके मौसन विभाग का यह अनुमान है कि अगले दो से तीन दिन भी भारी बारिश के कारण राजिस्तान के बिकाने जैपूर भरतपूर में तेज बारिश होने की संभावना है यह तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर आप जैपूर की देख रहे हैं थोड़ी सी बारिश के बाद जैपूर की इस्तिती हमने अमूमन हमेशा यही देखी है अभी भी वहाँ पर लगातार बारिश हो रही है मौसन विभाग का अनुमान यह है कि अगले एक से दो दिन इस इसी तरह जैपूर वासियों को बारिश के वज़े से परेशान होना पड़ सकता है आप देखेंगे गाड़ियों की रफकार भी कुछ यहां पर थमी हुई धीमी दिखाई दी है तो राजिस्तान वही लाका जो कुछ दिन पहले भीशर गर्मी की चपेट में था लेकिन यह गया कि उन दोनों बसों में एक वीरगंज से काटमांडू तो दूसरी बस गौर से काटमांडू की तरफ जा रही थी कि नुकसान में यहाँ पर बड़ा हो सकता है 62 ऐसे यात्री जो इस बस में सवाट थे लेकिन ये नदी में बहे चुके हैं यात्रियों की तलाश की जा रही है अभी दक बहुत जादा जानकारी मिल नहीं पाई है लेकिन rescue operation बहुत तेजी के साथ चलाया जा रहे सबसे बड़ी बात ये है कि इसी बस में कुछ भारतिये भी सवाट थे दो तस्वीरे आपके सामने हैं देखे और दो बस हैं जो इससा त्रिशुली नदी में बह गई हैं जिसमें 62 यात्री बताया जा रहे कि इस बस में कुछ भारतिये भी सवाट थे कि इस बसे बसी हृटा जाल